हालो this is my new video in ECG series कि अपन इस वीडियो में rhythm disorders के बारे में पढ़ेंगे और बजब एक basic ECG के लिए approach पढ़ेंगे किसी ECG को अपन कैसे approach करें अगर कोई अपन वो ECG देता है तो अपन इसको कैसे पढ़े अपन कैसे काई कि विज़े normal limit से ECG या फिर इसमें कोई भी variation है out of normal क्या normal sinus rhythm है या फिर atrial flutter है fibrillation है कोई tachycardia है को rhythm disorder है कोई block है कुछ भी है अपन को कैसे approach करें ECG को तो अपन इस वीडियो में सीखेंगे कि अपन को exam message दी जाती है या in general अपन जब ECG को देखते हैं तो अपन इसको क्या करें कैसे पढ़ें अपन इसको या फिर अपन डारेक्ट अपन क्या करते हैं गलती डारेक्ट diagnosis ब जम करते हैं इसमें second heart block इसमें second degree heart block है इसमें atrial fibrillation है या ventricular tachycardia है या फिर अपन कह सकते हैं जब sinus rhythm या sinus rhythm है sinus arrhythmia है कोई PVC अपन इसको तो अपन को एक approach रख नीचे ECG के लिए कि अपन उसको ECG को कैसे describe करते हैं तो सबसे पहले अपन जो ECG इन चीज रिखते हैं वो अपन क्या दिखते हैं कि वो standardized है क्या उसको describe है इस पहले अपन ही देखते हैं कि जो अपन ECG machine को set कर रखा है वो उसी norms के according चल रही है कि जनरली जो ECG machine का set रखते हैं वो रखते हैं अपन 25 mm per second पर उसका paper square move करता है और वहीं से अपनी सारी चीज रिसाइड हो जाती है कि उसमें जो चीजे होंगी वो क्यास रिकूल साही चल रही है जो ECG का paper है वो 25 mm per second करता है इससे क्या होता है जो ECG का ECG के अंदर जो blocks होता है ECG का जो एक big box होता है ECG का एक ECG का एक big box है यह होता है 5 mm का 5 mm इसकी यह height होती है और 5 mm इसकी यह width होती है और यह X का small box होता है यह एक small box 1 mm wide और 1 mm इसकी height होती है तो जो अपन कहते हैं कि जो अपन कहते हैं कि 25 mm per second ECG का paper move कर रहा है तो उससे होता क्या है यह जो 5 mm का एक box है एक one big boxes का 5 mm का इसकी duration होती है वह आती है 0.02 seconds और 1 mm की जो छोटा small box होता है small box होता है small square box होता है उसकी आती पॉइंट 0.04 seconds का इसके अलाबा यह तो timing का calibration होगे यह timing का calibration है उसके अलाब जो दूसरा calibration set होता है वह होता है कि यह जो भी waveform होगी अपनी उसकी height क्या आएगी उसकी height आएगी this 5 mm is equal to 0.5 mili volt और basically 1 mm is equal to 0.1 mili volt यह calibration होती है current amplitude के लिए और अपन को यह दूनों चीज़े कैसे बता पड़ती है ECG में speeds होती है इसके topmost उपर लिखी होती है हर ECG पे उपर speed लिखी होती है और उसके अलाबा जो ECG होती है कि उसमें calibration box बना होता है calibration box बना होता है 2 big squares का उपर इस तरीके से starting में box बना होता है यह बताता है कि यह हर 10 mm पे 1 mili volt 1 mili volt पे 10 mm उपता है तो अगर अपने कोई दिखरी साइट पे 10 mm है तो 1 mili volt 10 mm पे 10 mm उपर उठी है अगर यह calibration साही नहीं है यह ECG का calibration साही नहीं है तो अपन बड़ी दिसकती है करता है कि इसमें calibration किस तरह set किया है वो standardized है या नहीं है तो जो भी standardized ECG होगी उसमें अपन वो इस तरह का दिखेगा सबसाला ECG में क्या देखना है सबसाला पर यह देखना है कि वो standardized है क्या नहीं है इससे क्या होगा अपने ECG को ignore कर देता है तो जो सकता है इसका calibration साही नहीं ECG machine का और इसका calibration 1,2,3,4 4 boxes को cover कर रहा हो इससे क्या होगा 4 boxes को cover करने से जो wave अपने को इस height पर दिखे रही है वो wave अपने को इस से double दिखे रही है अपने इस चीज को ignore कर दे आपने को पता ही है हो television set है नहीं है आपन जो wave देख रहे हम साही double दिखे लिए तो अपने को सब इसीज में LVH देखना था अपने थोड़ा लग रहा था LVH है अपने ECG को देख रही है इपन डिरेक्ट ही देख रही है देख यह प्लंत है यह पहता है अपने की दोबार सब्सक्राइबी रचाहता है रचाहता है और दोब जो है पने हाइएए उसके पर दॉसक्ति धालम और अपने आपने लिए पाशिजिकागों सब्सक्राइब पर चट formula इसकी की उपड़ी तरह परें है सैड कर सकते मैं भी प्रीर मुद्वी्फामडी आरहे है, लगीशन कउड़ने कि आड़ी है, कर फशान है와ית ऐसके बहुत जादा, इसलीजा खाया है, कि क्योंट रखी है ऐसे की फीर तरही को था टटार है, ये वीफॉर ç हे टो gleichरें, अपर हिन की अच्छारी डियंड करेंगे उब इसको क्रस्व एंचनी को क्रोंच में में के कष़ए इसे जर्ए में मत पर कॉन और निकालर कविए रहे है आपन की हीट कर सकते हैं और अपर इसे को फो सब्सक्राइब और इसे की केशले हम पूंपर निचे करने के लिए अपन और इस भी जबलित पढती है इसलिए अपन को पढ़ this ऐenteen हweenी याए उपान कि बताना कि पालो इसे से कंचिए विन व कर्दी। एक बिग बॉक्स बिटनी हो तो अपन कह सकते हैं कि 25 mm पर सेकंड मूव कर रहा है और जो मिली वोल्ट है वो बन मिली वोल्ट पर 10 mm पर यह सेट है दूसरी चीज़ अपन क्या देखेंगे दूसरी चीज़ अपन दिखेंगे कि सारे कंप्लेक्स क्या एक जैसे हैं मेंकर क्या है यह रिप्लेक्ड अब यह वारी है लिए भाइन हे संब को पर देखैंगे टीखेंगे है ट्युस्ट पर 10 के पहले एक यह सरे-स जन सब 2.5 mm wide है यह और 2.5 mm इसकी height है जो एक normal period की होती है means period अपनी normal है और sinus node से originate हो रही है SA node से originate हो और sinus node तो पन्सको क्या कने सकते हैं कि यह जो rhythm अपनी आरिए है वह और इसी सीची में वह generate कर रहा है SA node और कौनसी rhythm है a-Normal Sinus Rhythm से एंहे is से उर्जिनित होता है तो पहले चीजए अपने देखी kia दो ने क्या दिखी कि रिथम क्यूं सी है sinus या फिर niche से उरीं होoti इस है वहां से फ़ण सोरिजनित हो रहे है सिनस नोड से इस होता है तो नी दोस्री चीजुँ एक रिथम कैसी है साइनस है या नॉन साइनस है उसके बाद अपका ने क्या दिखी रेगुलरिटी कैसी है इसमें क्या रिदम रेगुलर है या इसकी लेपन को सबसे इजी मैथाड है और हमेशा वही फ़लो करना चाहिए या तो अपने पास कैलिपर्स हो सबसे अच्छा पैस्ट है जो इस तरी जिए रेगुलर लेगा उसके बाद इस वाले पैस्ट को मूव करेंगे और यहां से यहां तो जो इस तरह इसका अपन कैलिपर्स को मूव करते जाएंगे तो एक सेम पाइंट पासिबल रेगुलर लिगम है इसके अवाला अब क्या गर सकते हैं क्योंकि अपना साथ मेंशा है यारफ और देख बताना हमेशा पौसिबल मी होता है तो अपन क्या कर सकते हैं एक पीसे शर्फ ये लिया इस देखा लाफ यहां मार्क कर दिया और दूसरा यहां कर दिया यहां जो पेपर है वो ट्राइं आइए विल्कुल ऐसे है शोलिड पेपर आप ने यहां मार्क कर दिया इसमें यहां आरवे बारे थी इस पेपर को मुव करूंगा तो यह पॉइंट यहां आज जाएगा और यहां पॉइंट इस तरह लाए करते जाएंगे हमेशा हर यह तरह नहीं तो मैंने क्या कहा सबस्वले यह स्टेंडर्ड है स्टेंडर्ड इसीजी है तिरका मैंने नॉर्मल साइनसिदम है कैसी रेगुलर है रेगुलर है कि इस्टेंडडाइज है यह नहीं है इसीजी अब दूसर साइनसिदम है जाग रहे उसके राद अपन हाट्रेट कारेंगे कि अपन इसीजी में हाट्रेट कैसे कारते हैं हाट्रेट अगर इसीजी रेगुलर है मतलब इसकी रेगुलर है तो सिंपल है हाट्रेट का एक फाम्बला है हाट्रेट इसीजी इकल टू 300 दिवैड़ेड़ वाई जितने बिग बॉक्सेस बिट्वन आरा निट्रेट नमबर ओफ बिग बॉक्सेस तो यहां पर कितने हैं वन टू ट्री पॉर पर मिनिट्ट सपोज अगर बिग बॉक्सेस बिल्कुल एक्जाट नहीं आ रहे है फॉर बिग बॉक्स और एक स्मॉल बॉक्स आ रहा है या दू स्मॉल बॉक्स आ रहे हैं तो स्केश में अपन क्या करेंगे यह कैसे कि आपका ने एक बॉक्स में फाइव स्मॉल बॉक्स उते हैं तो 300 इंटू 5 यह उते हैं तो 1500 और नमबर बॉक्स इंटू इंटू वो तो पन टूल बॉक्स आ रहेंगे आपका यह अगर इसमें 300 divided रहे एक जब स्मॉल 1 2 3 4 तो यह गए और 1 1 फोर द्रिश्ट में आगा तो यह आ जाएगा 5 वोग्स होग्स होग द्वांटी वन्टी वंटी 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 वन्टी वंटी स्माल वक्स रजिवए सब्सक्राइब कर दो कि अपने हो गया हां अगर इंपॉर्टन बात ही है कि अगर हाट रेगलर हो तो कैसे बताएंगे अपना सब्सक्राइब सब्सक्राइब अपनी प्सक्राइब अपन कैसे बताएंगे इसमें हाट्रीट क्या है इस आरा इंटरल को लेंगे इसको लेंगे इसको लेंगे इसको लेंगे इसको लेंगे तो इसकेस में अपन क्या करेंगे को अपने इसी इस-ठीप में 6 सेंट कांउं अगर फिछ अ ये उडिक सकेंस में एट बिम्हाँ यह क्योंकि एक बिग बॉक्स हो जाएंगे 6 सेकंड के तो आपको 6 सेकंड की रिदम काउंट कर नहीं है तो इसमें अपने इर्रगुलर माल लेते हैं और 6 सेकंड की रिदम काउंट करते हैं तो यहां तक हो गए तो 123 यहां तक 6 सेकंड हो गए तो 12345678 यहां जाएगी टिपर निनाट इस 6 सेकंड में नंबर और इंटर जो भी आ रही है इनको काउंट करके इन्टू 10 करते हैं यह अपना अगर इस रागुलर ली इस रागुलर इसी चीड हो या इस रागुलर जिदम हो उसकी तो अपन को हर्टिट कैसे निकालनी है उसना अपन को 6 सेकंड की रिदम लेनी है इसके पर उसके उपना क्या रहेगा एक्सिस के इस में अपने व्यार 2021 बनाया हुप घ्रीबठी बनाया है दिसके अपने इन लीटिcejल होः की एक्से की स्ट कैसे निकालनी है यहां हम चॉठ जाब देख लेते दो है जो या इपनिहां की चिक ट्रिज इसे परस्ट लीड देखनी है एभी अग्यां आप अपने नगी इसके सबीसितएगी अपने जानते हैं कि माइनस 30 से प्रस का 105 देखरी अगर यहां पर एक्सेश कहीं आ रही है तो इसके पूरे बीच में मतलब इसके वीच में आयेगी नौमल एक्सेश है एक्सेस नॉमल होगी फस्ट पॉजिट्व है एब फॉजिट्व है तो यह अपनी होगी नॉमल एक्सिट्व इसके जो भी लेफ्ट एक्स डेवीशन है राइट एक्स डेवीशन वो पूरी वीडियो में डिस्क्राब किया हुगा है कि अपन उसको कैसे देखेंगे मिया जो कि आइने ऊसे यह से निकाल लीूल झे वाइक्सिस के लिए डिस्क्राफ्ट्रेट ना है इसकीति तो क्या रही है है तो अब स्लिस्की विट देखेंगे तो 1, 2 और 2.5 से थोड़ा सा कम है तो यह उसकी normal विट हो गई नमल विट होगी narrow complex qs narrow complex qrs की विट इतनी important क्यों है qrs की विट इतनी important है qrs की विट जादा आ रही है मतलब भी डिस्क्राइब कर रहा है कि वेंटिक्लों है और अगर नुटिव पाथे से से नहीं है और सब्सक्राजर के एसमें कही यह नहीं पातर है तो कि अपने कोpalोष कही तो यह अपने और यह श्रॉन सोटी आती है और ऐसे बढ़ी या यह जदर बढ़ती जाती है यह कि कि श longer होगी यहां पर दिख लेते हैं कि अगर एक dominant S-V वारी वी वन में और V6 में एक dominant R-V वारी है और यह wide QRS है तो यह हो जाएगा अपना LVV pattern और V1 में अगर dominant R-V वारी है बाइड, dominant, rv वारी है और v6 में एक स्तरी के सैसे वारी है dominant तो वह अपना हो जाएगा rv pattern यहाँ अपन को क्या देखना है कि वह normal qrs complex है या फिर wide है अपने देख लिया कि narrow qrs complex है narrow में अपने इसके बाद देखा कि v1 में कैसी morphology इसकी s more than r है जो कि होना चाहिए rv बड़ी निया सकती v1 में s more than r है तो यह normal है अगर r more than s होता और यह narrow होता तो यह rv h के तरव चला जाता right ventricular hypertrophy दूसरा अपन क्या देखना है left ventricular hypertrophy उसकी रिख्या criteria है v1 में यह जो s wave है और v6 और v5 जो जो जोनों में से जो भी बड़ी हो तो अपन दोनों काउंट कर लेंगे और अगर more than 35 mm r यह हो तो वह leh का criteria fulfill करेंगे s wave in the v1 plus r wave in the v5 और v6 more than 35 mm और भी बहुता है criteria है लेकिन यह basic criteria है इसा कुछ है तो अपन उसको बूल देंगे lvh की तरफ जा रहा वो patient तो इस तरह अपन qrs morphology कमेंट कर दी है qrs morphology normal है कोई lvh या फिर rvh नहीं इसमें जैसा इसमें अपन देख लेते हैं तो one two three four और five six और seven पुरा नहीं हो रहा है अपन क्या देखेंगे आपन एक qrs की बता दी उसके आपन बताएंगी sg segment और mi की तरफ दिखेंगे पर स्टी सेग्मेंट elevation और कुस्तु नहीं है sg segment अपन को देखने के लिए क्या करना है sg segment देखने के लिए अपनको पूरी cg में sg segment में देखना है कि इसमेंट को elevation को depression तो नहीं है उसको किस से compare करना है sg segment elevation को अपन को जो अपना tp segment है उससे compare करना है अपना tp segment क्या होता है यह अपना sg segment होता है यह खतम हो रहा है यहां पर s और यह शुरू हो रहा है तो यह जो segment है यह अपना sg segment है tp segment क्यों सा है यह अपनी t wave खतम हो रही है और p wave स्टार्ट हो रही है अब इसका enlarge करते है अपन यह अपना sg segment है वो tp segment है अगर अपन फर्स लीड देखी फर्स लीड में st segment नॉर्मल लेवल पर है फर्स लीड के बाद अगर यह नहीं होता तो फर्स फर्स अपन को इस तरह के अपन को अपन को देखना है जो भी उसकी corresponding wall को रिप्रेशन करती है फर्स के बाद second ने देखनी है फर्स के बाद abl देखनी है v5 देखनी है v6 देखनी है second third और रिवेट साथ में देखनी है देखनी है v1 v2 v3 और v4 साथ में देखनी है तो यह अपन ने देख लिया कि ST second में कोई दिक्कत है कि इस ECG में तो इस ECG में अपन ने देखा कि ST second कुछ है क्या starting from the first first clear है abl clear है second third और abf में वह दिक्कत नहीं है बिल्कुल लाई करते हैं इस पर यह कि इवियार ठीक है v1 v2 v3 v4 v5 v6 जो बड़ा सालका सा लग रहा है लेकिन सब उच्छाहिए इसमें जब अपन रिपीटे डिसीज देखेंगे तो अपन को पहचानने में जाता है कि क्या अलिवीशन है क्या डिपरेशन है उसके बाद आपन देखेंगे एस्टी सेगेंट इलवीशन बहरेशन देखेंगे ये लास्ट टी में क्या देखा था पा ने आपका ने इन वे अप जो नोमल टीवे बडल होती रहते है अपनी इपर वांद या मोन इस के बीच पीक से आप लोइद अपनों यह जो डिस्टेंस है और यह जो डिस्टेंस है दोनों थोड़ी ऐसमेटरिकल होगी तो यह अपनी नॉमल टीव है आज अर्वेव से छोटी इस टीवेव को अपन को देखना है कि हमेशा अप जो टीवेव होती है वह अपराइट होती है कि अपने यहां पर अपने नॉमल आ सकता है और एक सिंगल लिन नॉमल होता है यह नेगटर हो ऑसके बाद लास्ट अपन को देखने है पी आर इंटरवल क्या होती है यह अपनी पी वेव है और यह अपना यहां से आर शुरू हो गया तो यह जो डिस्टेंस है यह पी आर सेग्मेंट और जहां से पी स्टार्ट हो रही है और आर वेव स्टार्ट हो रही है पी के स्टार्डिंग से आर के स्टार्ट तक यह होता है व्हार पी, हारी ऋ्टरव सकते हैं अगर आपनगों सस्पेक्टेड हैं इस से ज्यादा तो यह उत्वार्डव के सब iper interval exists है? कोई कम जादा तो नहीं है, अगर normal system में regular है तो most publicly सारे PR intervals exists है हूँगे और पन पन count करके दिख लेता है पियर interval कितना है, तो इसको अपन गोल देगे कि PR Intervall normal है तो। इस हीज़िक इस इस इसीज़ वह दिस्ट्राइबक पर तुक है इसी इसीज़िक पड़ाएब कर लिक तो कैसे ड़िक कर लिक है इसा नहीं कि रहा नॉमल है नहीं आप उसके सारे पॉइंट बताने हैं और फिर अपने को गुंळा है कि हां यह इसीज़िक नॉमल निमि एकसेस नमल एकसेस है क्योवारस निरो क्योवारस है कोई वेंडल भांच ब्लोक्स निए पेशन निए उसके बाद अपने निरो क्योवारस है कोई LVH ए RVS के रिटेर्या फुल्टी निवह रहा है सब्सक्राइब एसा कम पढ़ रहा है वो भी सकता नहीं भी सकता exactly नहीं निया रहे है seven blocks में seven box में में एक small box रहे हैं अगर बादर लाई आई से फैसे विसके चल्ष हो भी सकता रही है कर इसके बाद अपने क्या देखा कि लगहां ने रोक्युए प्रोसेर चलेंगे तो अपन डाइगे तो अपन डाइगे प्रोसेर चलेंगे तो अपन प्रोसेर चलेंगे तो अपने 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 प्रोसेर चलेंगे प्रोसेर चलेंगे तो अपने प्रोसेर चलेंगे तो अपने प्रोसेर चलेंगे प्रोसेर चलेंगे तकि हो यह फिर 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 प्रेट लेगे लिए फिर रजी प्रेट्व सब्सक्राइब करेंगे कि इस तरहें है इस तरह के साथ चुरिप करना है this is all thank you